Hello Friends, मेरा नाम DHARMESH DUDHAT है और मैं Unity Institute of Jewellery Designing Surat से बात कर रहा हूँ। अभी आपने, आप सब लोगों ने दुबई जाने के लिए जो मैंने फॉर्म दिया था आपको, शायद आपने वो फॉर्म फिलअप किया होगा। अगर आपने नहीं किया है तो मेरे नंबर पे मुझे व्हाट्सअप करिए, मैं आपको फॉर्म दे दूँगा। ये वीडियो आपको दुबई में अगर जॉब करना है तो कैसे आप जा सकते हैं, क्या उसका प्रोसेस है, उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ और कितना टाइम लगेगा उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो आपको पूरा वीडियो देखना है और अगर कुछ समझ में नहीं आया तो मुझे आप कॉल करके भी पूछ सकते हैं। मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने रखा है। तो हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो दुबई जाने के प्रोसेस के लिए सबसे पहले क्या है, मैं आपको यहाँ से जो भेजने वाला हूँ वो ओनली फॉर matrix के लिए है। अगर आप matrix डिज़ाइनर है तो ही मैं यहाँ से आपको भेज सकता हूँ, क्योंकि मेरा जो टाइप किया है मैंने दुबई में जो कंपनी के साथ, उसमें सिर्फ matrix के लिए वैकेंसी है। तो उसके लिए आपको सिर्फ अगर matrix आप अगर matrix डिज़ाइनर है तो ही आप जा सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने तो जो लिंक भर दिया है तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपने नहीं भरा है तो मुझे पहले वो मैसेज करना है, तो मैं यहाँ से आपको गूगल का जो लिंक है वो दे दूँगा, तो मेरे पास आपका डेटा जो है वो आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले वो लिंक भर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपके बाद उसके बाद आपका जो रिज्यूम है, आपका कितना एक्सपीरियंस है, आप कहाँ पे सीखे हो, आपके पास वो सब मुझे आपको बताना है। और रिज्यूम में जो हम रेगुलर रिज्यूम बनाते हो, कितना एक्सपीरियंस है, कहाँ पे जॉब करे और कहाँ से आपने ट्रेनिंग लिया है, उतना आपको एक रिज्यूम में फ़ोटो के साथ आपको एक वो बनाना है। तो रिज्यूम सबसे पहले आपको मुझे भेजना है। और डॉक्यूमेंट जो है वो डॉक्यूमेंट में अगर आपका कंप्लीट हो जाता है उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कि डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए हो। वीज़ा के लिए आपको आधार कार्ड, पान कार्ड वो सब देना होगा, बैंक स्टेटमेंट भी आपको देना है। तो उसका जो प्रोसेस है वो आपको बाद में उसके बारे में आप अगर जाना चाहते हो तो आप मुझे मिल सकते हो और उसके बाद क्या प्रोसेस है वो भी आपको मैं समझा दूंगा। बाकी सब प्रोसेस अभी यहाँ पे आपको समझा देता हूँ। तो डॉक्यूमेंट आपको सब चाहिए। और उसके बाद ट्रेनिंग का है। ट्रेनिंग मतलब क्या है कि जैसे यहाँ पे आप जो अभी वर्क कर रहे हैं, अगर आप दुबई का जो वर्क है वो आपको आपने देखा ही होगा, अगर वो वर्क अगर आपको आता है तो उसके उसमें कुछ प्रॉब्लम है नहीं है। अगर आप यहाँ पे रियल डायमंड का या फिर कोई भी मतलब अदर काम कर रहे हो तो आपको सबसे पहले क्या है, दुबई में जो काम चल रहा है वो आपको सीखना पड़ेगा। तो वो ट्रेनिंग जो है वो हम यहाँ से इंस्टीट्यूट से आपको देंगे। उसके बाद आपका थ्री मंथ का ट्रायल बेस रहेगा। मतलब थ्री मंथ ट्रायल बेस कैसे है कि जैसे अगर आप यहाँ पे एग्ज़ाम में भी पास हो गए, आपका जाना कंफर्म हो गया, तो आपको सबसे पहले तीन महीने के लिए जाना है। तीन महीने में अगर आ, वो भी आपका काम देख लेंगे और आपको भी वहाँ पे तीन महीने देखना है कि आपको वहाँ पे चल रहा है कि कैसे चल रहा है, वो सब आपको देख लेना है। मतलब आपको आगे रहना है कि नहीं रहना वो भी आपको देख लेना है। तीन महीने तो आपको रहना ही पड़ेगा।
तो तीन महीने आपको देख लेना है। उसके बाद अगर आपको आगे भी जॉब करना है तो उसमें क्या करना है आपको, उसके बाद डायरेक्ट टू ईयर का वीज़ा होगा। तो आपको उसके बाद भी टू ईयर का जो है वो वीज़ा का वो एग्रीमेंट करना पड़ेगा। तो दो साल के लिए आपको वहाँ पे जॉब करना है। उसके बाद का जो एग्रीमेंट है उसका उसके बाद का जो वीज़ा है वो आगे प्रोसेस होगा। फिर you can pay cost running India before completion two year. इसमें ऐसा है कि अगर आपको आप वहाँ पे जॉब करने जा रहे हो, अगर आपको बीच में यहाँ पे आना है, जैसे यहाँ पे दो साल का वीज़ा आपने कर लिया और छः महीने हुआ और आपको यहाँ पे कुछ इमरजेंसी आ गया, कुछ भी हो, अगर आपको वापस यहाँ पे इंडिया आना है तो आपको अपने खर्चे पे आना पड़ेगा। कंपनी जो है वो एक बार आने का और जाने का जो दो बार है वही पैसा देगी। तो आपको अगर बीच में अगर आना है तो आपको खुद से ही पे करना पड़ेगा। तो उसके बाद है this people we pay two time cost. हाँ मतलब कंपनी आपको दो बार खर्चा देगी, एक बार यहाँ से जाना है उसका भी खर्चा जो वीज़ा का और टिकट का जो खर्चा है वो भी कंपनी देगी, और एक बार वहाँ से आप कंप्लीट करके आएंगे, ये दो साल के बाद जब जॉब कंप्लीट करके आएंगे तब भी आपको एक बार वो मतलब कंपनी आपको एक हाँ, वहाँ पे फूड का रहने का वो सब आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी। आपको मतलब खाना जो है वहाँ पे, मैंने वहाँ पे जो कंपनी में टाइप किया वहाँ पूरे प्योर वेजिटेरियन ही है, तो आपको वहाँ पे फूड भी वेजिटेरियन ही मिलेगा। और आपको रहने के लिए भी मतलब एक रूम में पाँच छः छः लोग रहेंगे, उसके साथ ही आपको रहना है, तो उस तरीके से आपको रहने का और खाने का वो कंपनी प्रोवाइड करेगी। और आपका जो वर्क का टाइम है वो नाइन से नाइन तक का रहेगा, फुल डे मतलब नाइन से नाइन है। और उसमें लंच ब्रेक आपको दो घंटे का मिलेगा। दो घंटे में आप अगर आपके रूम पे वापस जाना है तो जा सकते हो, और वहाँ पे कंपनी में भी आप लंच टाइम में आराम करना है तो आप वहाँ पे कर सकते हैं। तो दो घंटे का लंच टाइम रहेगा। उसके बाद कंपनी में जो आने जाने का जो है वो कंपनी आपको प्रोवाइड करी, आपके ऑफिस और आपकी जो आप रह रहे हैं वहाँ पे दोनों के बीच में जो आने जाने का जो खर्चा है वो भी आपको कंपनी देगी। कंपनी में एक गाड़ी रहेगी जिसे जिसमें जो पाँच छः लोग या जितने भी लोग आते होंगे वो आपको वहाँ से पिकअप करेंगे और शाम को नौ बजे वापस छोड़ देंगे। तो वो भी खर्चा आपका कंपनी का ही रहेगा। और वहाँ पे सबसे पहले आपको स्टार्टिंग सैलरी जो है वो पैंतीस सौ दिरहम रहेगी। इंडियन रुपीज़ के हिसाब से अगर देखें तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड होता है। तो आपको सबसे स्टार्टिंग जो सैलरी है वो आपका सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही रहेगा। उसके बाद एक साल के बाद आपका सैलरी बढ़ेगा, वो आपके काम के ऊपर डिपेंड रहेगा। मतलब यहाँ पे जो दिरहम है पैंतीस सौ दिरहम वो दिल्ली, यहाँ पे जो पैंतीस सौ दिरहम है वो आपको दुबई का है, तो आपको दुबई के हिसाब से वो सैलरी बढ़ेगा। उसके हिसाब से हमारा इंडियन रुपीस में जो कन्वर्ट होता है वो आपको टोटल एक बार लगा देना है। तो यहाँ पे पैंतीस सौ दिरहम है तो एक साल के बाद आपको थर्टी एट भी हो सकता है, थर्टी नाइन भी हो सक, हो सकता है और चार हज़ार दिरहम भी हो सकता है, वो आपके काम के ऊपर डिपेंड है। और उसके बाद सैलरी जो है वो आपको दुबई की करेंसी में ही मिलेगी। दुबई की करेंसी में मिलने के बाद आपको अगर यहाँ पे आपको भेजना है, इंडिया भेजना है तो आपको इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करके भी भेज सकते हो और बैंक से भी आप भेज सकते हो। मतलब आपको सैलरी दुबई करेंसी में ही मिलेगी। और उसके बाद जो यहाँ पे उसका टाइम है, कितना टाइम आपको लगेगा यहाँ से जो पूरा प्रोसेस है वो आपको चार से पाँच महीने का है। और चार से पाँच महीने में अगर आपको जॉब नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पे आपका जो पूरा पैसा है वो आप वापस ले सकते हैं। मतलब वापस मैं आपको दे दूँगा। जैसे आपको पहले दो महीने जो है वो आपका ट्रेनिंग वो सब रहेगा। आप ट्रेनिंग करने के बाद आपका एग्ज़ाम होगा, अगर फेल हो गए तो वापस एक बार हम लोग ट्रेनिंग देने के बाद वापस एक बार एग्ज़ाम देंगे। वैसे दो बार आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो दो बार एग्ज़ाम देने के बाद अगर फिर भी आप फेल हो जाते हो और आपका जाना कैंसिल रहता है वहाँ पे, तो आपका जो पूरा पैसा है वो आपको वापस दे देंगे हम लोग। और चार पाँच महीने में भी अगर आपका वीज़ा भी कैंसिल हो जाए तो कुछ भी अगर रीज़न आता है उसके हिसाब से अगर कैंसिल हो जाता है, आपका जो पूरा डिपॉजिट है वो पूरा डिपॉजिट आपको वापस मिल जाएगा। और जो डिपॉजिट का अमाउंट है वो आपको एक लाख बीस हज़ार देना है। एक लाख बीस हज़ार जो है वो आपका उसमें सब आ जाएगा। यहाँ से जाने का खर्चा है वो भी कंपनी देने वाली है। पूरा खर्चा मतलब आपको यहाँ से अगर जॉब में जाना है तो आपका जो खर्चा है वो एक लाख बीस हज़ार रुपया लगेगा। तो आपको सबसे पहले अगर आपको दुबई जाना है तो आपको एक लाख बीस हज़ार देने के बाद आपका रिज्यूम भी देना है, सारे डॉक्यूमेंट भी आपको देने हैं। तो ये सब देने के बाद मैं आगे का प्रोसेस करूँगा। प्रोसेस का जो टाइम है वो चार से पाँच महीने का है। अगर चार से पाँच महीने में कुछ भी रीज़न के हिसाब से अगर आपका जाना कैंसिल हुआ तो आपको जो एक लाख बीस हज़ार जो है वो आपको वापस मिल जाएंगे। ये जो प्रोसेस पूरा है वो दुबई जाने का है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर मैं यहाँ पे आपको लिख देता हूँ, ये मेरा नंबर है, आप यहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये पूरा अगर वीडियो आपको समझ में नहीं आ रहा है, एक बार आप मुझसे मिल भी सकते हैं। तो मिलने आप मिल के भी पूरा जो आपका कन्फ्यूज़न जो भी रहेगा वो आप यहाँ पे सोल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बार पूरा वीडियो देख लेना है कंप्लीट करके। अगर आपको जाने वहाँ पे जॉब करने के लिए जाना है तो आप यहाँ से मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लेके आप मुझसे मिल जाए और आपके आगे का जो प्रोसेस है वो आपको मैं वहाँ से करवा दूँगा। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू.